Hello everyone, this is Shivani. Welcome back to Education Icon. तो आज हम बात करते हैं RESEARCH APTITUDE के नेक्स्ट टॉपिक की, that is characteristic of research. Means जब कोई रिसर्चर रिसर्च करता है तो उसके रिसर्च में कौन-कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए, एक अच्छी रिसर्च जो होती है उसमें कौन-कौन से एलिमेंट होने चाहिए। ओके, अगर हम एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये टॉपिक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से बेसिकली एक क्वेश्चन आता है जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली यहाँ से रिलेटेड होता है। Okay, so let's start. First point is objectivity. Objectivity means without any biasness. तो जब आप रिसर्च करते हैं तो आपकी रिसर्च में किसी भी टाइप की कोई भी बायसनेस नहीं होनी चाहिए, मीन्स कोई पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप रिसर्च करते हैं तो उसके रिजल्ट को आपको वैसा ही शो करना चाहिए जैसा कि आपने उसे एक्चुअली रिसीव किया था। तो आपको अपनी साइड से कोई भी पर्सनल जजमेंट यहाँ नहीं करनी चाहिए। ऑब्जेक्टिविटी जो है वो रिसर्च की सबसे इम्पॉर्टेंट क्वालिटी है। बाकी जितने भी एलिमेंट हैं एक अच्छी रिसर्च के, वो सभी एलिमेंट इसी क्वालिटी पर डिपेंड करते हैं। तो जब आप रिसर्च करते हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपकी जो रिसर्च है उसमें कोई भी बायसनेस ना हो। तो जो बायसनेस होती है उसके कुछ टाइप्स हैं जो एग्जाम में काफ़ी बार पूछ लिए जाते हैं। लाइक पर्सनल बायसनेस मीन्स जब एक रिसर्चर की पर्सनल लाइफ, उसके पास्ट एक्सपीरियंस, उसकी पर्सनल अजम्पशन का उसके रिसर्च पर इफेक्ट होता है तो उसे कहते हैं पर्सनल बायसनेस। फॉर एग्जांपल, मुझे रिसर्च करनी है कि जो टेक्निकल वर्क होता है उसमें बॉयज़ अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं या फिर गर्ल्स। तो इससे रिलेटेड मेरे माइंड में पहले से ही ये अजम्पशन थी कि जो गर्ल्स है वो टेक्निकल वर्क को अच्छे से हैंडल नहीं कर सकती। तो जब मैंने रिसर्च करनी स्टार्ट की तो मैंने जो डाटा कलेक्ट किया वो ऑलमोस्ट बॉयज़ से कलेक्ट किया और गर्ल्स को इंक्लूड तो किया बट बहुत कम। तो अब जो मेरी रिसर्च का रिज़ल्ट आएगा वो फेयर नहीं होगा। और ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने जो डाटा कलेक्ट किया है वो मैंने अपनी पर्सनल अजम्पशन के बेस पर किया है। Okay, so that is personal biasness. Next is expectancy biasness. तो जो रिसर्चर है वो अपनी रिसर्च कंडक्ट करने से पहले ही कुछ एक्सपेक्ट करके चलता है कि उसकी रिसर्च का ये रिजल्ट आएगा या आउटकम आएगा। तो जब वो डाटा कलेक्ट करना स्टार्ट करता है तो वो डाटा भी अपने एक्सपेक्टेड आउटकम के अकॉर्डिंग ही कलेक्ट करता है। तो जैसा कि हमने अभी एग्जाम्पल लिया कि मुझे रिसर्च करनी थी कि टेक्निकल वर्क कौन अच्छे से हैंडल कर सकता है, तो अगर मैं ये रिसर्च करने से पहले ही ये एक्सपेक्ट करके चलूँ कि मेरी रिसर्च का आंसर जो आएगा वो आएगा बॉयज़, तो अगर मैं डाटा कलेक्ट करना शुरू भी करती हूँ तो मेरा जो डाटा है वो इसी तरीके से कलेक्ट किया जाएगा कि आंसर बॉयज़ ही आए। So that is expectancy biasness. Next is observer biasness.
ऑब्जर्वर कौन होता है? जो किसी भी इवेंट को ऑब्जर्व कर रहा होता है। तो रिसर्च में तो रिसर्चर ही ऑब्जर्वर होता है। तो एज अ ऑब्जर्वर भी रिसर्च में बायसनेस हो सकती है, क्योंकि जो रिसर्च होती है उसमें कुछ इवेंट ऐसे भी होते हैं जो एक रिसर्चर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बट वही सेम इवेंट दूसरे रिसर्चर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, एक क्लास है जिसमें सभी बच्चों का जो स्कोर है, जो मार्क्स हैं, वो कंटिन्यू कम आ रहे हैं। तो मुझे स्टडी करनी है कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिनकी वजह से बच्चों के जो मार्क्स हैं वो कम आ रहे हैं। तो मार्क्स कम आने के रीज़न तो बहुत सारे हो सकते हैं, बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं। लाइक वो आजकल टीवी बहुत ज़्यादा देखते हैं, हो सकता है कि वो फ़ोन बहुत यूज़ कर रहे हों, या फिर उनकी फैमिली में कोई प्रॉब्लम चल रही है जिससे कि वो स्ट्रेस में रहते हैं। ओके, तो बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं। तो जब मैंने एज अ ऑब्जर्वर स्टडी की तो मैंने टीवी वाले फैक्टर को अपनी रिसर्च में कोई भी इम्पोर्टेंस नहीं दी। मेरे लिए फैक्टर इंपॉर्टेंट ही नहीं था, क्योंकि मुझे लगता है कि टीवी देखने से तो बच्चे रिलैक्स फील करते हैं, तो इसका तो उनके मार्क्स पर कोई नेगेटिव इफेक्ट हो ही नहीं सकता, तो इसलिए मैंने इसे इग्नोर कर दिया। बट हो सकता है कि अगर कोई और रिसर्चर सेम इशू पर स्टडी करे तो उसके लिए फैक्टर इंपॉर्टेंट हो। तो रिसर्च में हम बोल सकते हैं कि कुछ इवेंट एक रिसर्चर के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और कुछ इवेंट जो है वो दूसरे, अ, रिसर्चर के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होते। तो that is observer biasness. तो रिसर्च में ऑब्जर्वर बायसनेस नहीं होनी चाहिए। जब हम रिसर्च कंडक्ट करते हैं उस टाइम हमें सभी फैक्टर्स को इक्वली इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। Okay, next is external influence. External influence means कि आपकी जो रिसर्च है वो एक्सटर्नल फैक्टर से भी अफेक्ट हो सकती है। एक्सटर्नल फैक्टर लाइक रिसर्चर का कल्चर हो गया, या फिर कोई ऐसा ओपिनियन जो आपने सोस-, अ, आपकी सोसाइटी ने बनाया हो। ओके, तो इन सब चीज़ों से भी आपकी रिसर्च के रिजल्ट पर इफेक्ट हो सकता है। Next is placebo biasness. Placebo biasness means, placebo का मतलब होता है एक फेक ट्रीटमेंट। मैंने यहाँ ट्रीटमेंट वर्ड इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये प्लेसिबो वर्ड जो है वो मेडिकल से रिलेटेड है। ओके, तो प्लेसिबो का मतलब होता है कुछ भी ऐसा जो रियल ट्रीटमेंट दिखता है बट एक्चुअल में रियल नहीं होता। हमारे साथ भी बहुत बार लाइफ में ऐसा होता है कि हमें फॉर एग्जांपल बहुत तेज़ हेडेक हो रहा होता है और हमारे घर में कोई भी पेन किलर नहीं है, तो हम कोई भी नॉर्मल सी मेडिसिन उठा के ले लेते हैं और हम सोचते हैं कि इस मेडिसिन से अब हमारा हेडेक ठीक हो जाएगा क्योंकि मैंने मेडिसिन तो ले ली, और ऑटोमेटिकली दो मिनट में हमारा हेडेक रियलिटी में ठीक हो जाता है। तो इसे बोलते हैं प्लेसिबो, जहां हम स्ट्रांगली बिलीव लेकर चलते हैं कि जो ट्रीटमेंट मैंने लिया है उससे अब मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी। एक रियल फैक्ट बताती हूँ। When I was in seventh class, तो रात को सडनली मेरे कान में बहुत तेज़ दर्द हुआ और मैंने अपनी मम्मा को बताया।
कि मेरे कान में बहुत तेज़ दर्द हो रहा है। तो उन्होंने मुझे बोला कि आंखें बंद कर, मैं कान में ड्रॉप्स डाल देती हूँ, फिर तेरा पेन जो है वो ठीक हो जाएगा। तो मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और मेरी मम्मा ने मेरे कान में ड्रॉप्स की जगह पानी की ड्रॉप्स डाल दी और मुझे बोला कि मैंने दवाई डाली, अब तू सो जा। और मैंने उनकी बात मान ली और मैंने सोचा कि मम्मा ने दवाई डाल दी है, अब तो मेरा पेन ठीक हो जाएगा। और एक्चुअल में वो पेन अपने आप ही ठीक हो गया बिना किसी मेडिसिन के। तो इसे बोलते हैं प्लेसिबो, जहां आपके माइंड का इफेक्ट है जो है वो डायरेक्ट आपकी बॉडी पे होता है। अगर आपको लगता है कि आपको जो ट्रीटमेंट मिला है उससे आप ठीक हो जाओगे तो डेफिनेटली आप उससे ठीक हो जाओगे। ओके, तो जब कोई रिसर्चर किसी न्यू मेडिसिन पर रिसर्च कर रहा होता है तो वहाँ उसकी रिसर्च जो है वो प्लेसिबो बायसनेस से अफेक्ट हो सकती है। तो ये थे बायसनेस के कुछ टाइप्स। तो जब आप रिसर्च करते हैं आपकी रिसर्च बायस फ्री होनी चाहिए, मीन्स आपकी रिसर्च में ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए, किसी भी टाइप की कोई पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए। Okay, so next point is systematic. तो जब आप रिसर्च कंडक्ट करते हैं तो आपकी रिसर्च जो है वो एक सिस्टमेटिक तरीके से होनी चाहिए। रिसर्च कंडक्ट करने का पूरा एक प्रोसेस होता है जो कि हम आगे आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जो रिसर्चर है उसे एक अच्छी रिसर्च करने के लिए उस कंप्लीट प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना चाहिए। Next is reliability. Reliability का मतलब होता है कंसिस्टेंसी, मीन्स यूनिफॉर्म। आपने जो रिसर्च की है और उसका जो फर्स्ट टाइम आप रिजल्ट आया है, अगर बार बार सेम तरीके से सेम इन्वायरमेंट में और सेम इशू पर स्टडी करते हैं तो उसका रिजल्ट भी सेम आना चाहिए। अगर बार बार इन्वेस्टिगेशन करने से आपकी रिसर्च का रिजल्ट जो है वो सेम आ रहा है तो हम बोलेंगे कि आपकी जो रिसर्च है वो रिलायबल है, आपकी रिसर्च पर ट्रस्ट किया जा सकता है। ओके, फॉर एग्जांपल अगर हम गैलीलियो की बात करें जिन्होंने ये प्रूव किया था कि अर्थ सन के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, तो अब कोई और रिसर्चर आता है और वो सेम टॉपिक पर स्टडी करता है तो उसकी रिसर्च भी यही बताएगी कि अर्थ सन के चक्कर लगाते हैं। ओके, तो उनकी जो रिसर्च थी वो कैसी थी? रिलायबल। मीन्स आप सेम टॉपिक पर जब सेम तरीके से बार बार स्टडी करते हैं और आपकी स्टडी का जो रिजल्ट है वो सेम आता है तो उसे कहते हैं एक reliable research. Next is validity. Validity means accuracy. इसका मतलब ये हुआ कि आप जो रिसर्च कर रहे हैं क्या वो बिल्कुल सही तरीके से कर रहे हैं, आपकी जो रिसर्च है वो उसी ट्रैक पर चल रही है जिस पर आप उसे स्टार्टिंग से ले जाना चाहते थे। मीन्स जब आप रिसर्च करते हैं तो आपने रिसर्च करने से पहले ये तो डिसाइड किया ही होगा कि आप अपनी रिसर्च की हेल्प से क्या प्रूव करना चाहते हैं, राइट? तो आप चेक करते हैं कि क्या आपकी रिसर्च वही प्रूव कर रही है जो आपने स्टार्टिंग में सोचा था। फॉर एग्जाम्पल, आपको स्टूडेंट्स के एटीट्यूड को लेकर कुछ स्टडी करनी थी, बट बाद में आपने देखा कि आपकी जो रिसर्च है वो उनके एटीट्यूड को नहीं उनके मोटिवेशन को मेज़र कर रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप जो एक्चुअल में मेज़र करना चाहते थे वो नहीं कर पाए, तो आपकी जो रिसर्च है वो एक्यूरेट रिसर्च नहीं है, मीन्स उसमें वैलिडिटी नहीं है।
तो एक अच्छी रिसर्च में वैलिडिटी का होना बहुत ज़रूरी है, वो एक बिल्कुल एक्यूरेट रिसर्च होनी चाहिए। तो जो वैलिडिटी होती है वो रिलायबिलिटी से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है। अगर आपकी रिसर्च एक्यूरेट ही नहीं होगी तो आप उस रिसर्च पर ट्रस्ट भी नहीं कर पाओगे, राइट? मीन्स अगर आपकी रिसर्च में वैलिडिटी नहीं होगी तो उस रिसर्च में रिलायबिलिटी भी नहीं हो सकती। क्लियर? Next is cyclical. तो जो रिसर्च होती है वो एक साइक्लिकल प्रोसेस होती है जो एक प्रॉब्लम से स्टार्ट होती है और एक नई प्रॉब्लम पर ख़त्म हो जाती है। तो जैसा कि हम जानते हैं कोई भी पर्सन जो है वो रिसर्च क्यों करता है? क्योंकि उसके सामने कोई प्रॉब्लम है जिसका उसे सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है, तो उसके लिए उसे रिसर्च कंडक्ट करनी पड़ेगी। तो जब वो पर्सन रिसर्च की हेल्प से अपनी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड आउट कर लेता है तो उस, अ, सॉल्यूशन के बेस पर उसके सामने एक नई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। तो जो रिसर्च है वो एक कॉन्टिन्यू प्रोसेस होती है जो कभी ख़त्म नहीं होती। वो स्टार्ट भी एक प्रॉब्लम के साथ होती है और उसका एंड भी एक नई प्रॉब्लम पर होता है। Okay, next is controlled factor. जब आप रिसर्च करते हैं तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो आपकी रिसर्च के रिजल्ट को अफेक्ट करते हैं। तो उनमें से कुछ फैक्टर ऐसे होते हैं जिन्हें आप इजीली कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ फैक्टर ऐसे होते हैं जिन्हें आप इजीली कंट्रोल नहीं कर सकते। तो जो रिसर्च होती है उसमें हम कंट्रोलेबल फैक्टर की हेल्प से बाकी सभी फैक्टर के इफ़ेक्ट को कम कर सकते हैं। कंट्रोल, अ, फैक्टर्स पर जो हमारा लेवल ऑफ कंट्रोल होता है वो डिपेंड करता है कि आप किस फील्ड में स्टडी करते हैं। अगर आप कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं जो लैब में परफॉर्म होगा तो वहाँ फैक्टर को कंट्रोल करना ईजी होगा। अगर वही आप कोई रिसर्च ऐसे इशू पर कर रहे हैं जो ह्यूमन से रिलेटेड है, रियल लाइफ से रिलेटेड है, तो वहाँ फैक्टर्स को कंट्रोल करना एक डिफ़िकल्ट टास्क होगा। ओके, तो आपकी जो रिसर्च है उसमें कुछ फैक्टर कंट्रोलेबल फैक्टर होने चाहिए। Next is generalisability. Means आपकी जो रिसर्च की फाइंडिंग है, जो रिजल्ट आपने बताया है वो एक लार्जर पॉपुलेशन पर अप्लाई होना चाहिए, तभी आपकी रिसर्च एक वैलिड रिसर्च मानी जाएगी। फॉर एग्जांपल, आपने कोई रिसर्च की जिसमें आप, अ, ये जानना चाहते थे कि बच्चों के टीवी और फ़ोन चलाने से उनकी परफॉर्मेंस पर, उनके मार्क्स पर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है, तो इस रिसर्च को प्रूव करने के लिए आपने थाउजेंड स्टूडेंट का डाटा कलेक्ट किया और उससे आपने ये प्रूव किया कि टीवी और फ़ोन का बच्चों के मार्क्स पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। तो आपकी जो ये फाइंडिंग है, आपने जो ये रिज़ल्ट निकाला है वो थाउजेंड से भी ज़्यादा बच्चों पर अप्लाई होना चाहिए। अगर वो थाउजेंड से ज़्यादा बच्चों पर अप्लाई होता है तभी हम कहेंगे कि आपकी रिसर्च को जनरलाइज किया जा सकता है। मीन्स हम सबके लिए ये बात बोल सकते हैं, सभी बच्चों पर ये बात अप्लाई होती है कि टीवी और फ़ोन ज़्यादा यूज़ करने से उनके मार्क्स पर नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा। बट अगर आपकी ये फाइंडिंग थाउजेंड ही बच्चों पर अप्लाई होते हैं जिन पर आपने स्टडी की थी, बाकी किसी और पर अप्लाई नहीं होती, तो वो रिसर्च जो आपने की है वो एक वैलिड रिसर्च नहीं मानी जाएगी। ओके, तो that is generalisability.
Last one is credibility, means trustworthy. जब भी आप अपनी रिसर्च के लिए डाटा कलेक्ट करते हैं तो आपको डाटा जो है वो ऐसे सोर्स से कलेक्ट करना चाहिए जिससे, अ, जिस पे आप इजीली ट्रस्ट कर सकते हैं। मान लो कि आपने कोई इन्फॉर्मेशन आरबीआई की साइट या फिर किसी भी गवर्नमेंट की साइट से कलेक्ट की है, ओके, और आपने उसे अपनी स्टडी में इंक्लूड किया, तो जो ये साइट्स थी क्या आप उनकी साइट, अ, उन साइट की डाटा पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं? ऑब्वियसली कर सकते हैं। तो दैट इज़ क्रेडिबिलिटी। जब आप ऐसे सोर्स से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं जिस पे हम इजीली ट्रस्ट कर सकते हैं तो आपकी रिसर्च की फाइंडिंग पर भी इजीली ट्रस्ट किया जा सकता है, तो आपकी रिसर्च एक वैलिड रिसर्च मानी जाएगी। ओके, तो ये थे हमारे रिसर्च के कुछ कैरेक्टरिस्टिक कि एक अच्छी रिसर्च में कौन-कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए। ओके, आई होप आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Keep learning.